हे गाइस, आज मैं आपके साथ सूजी और चने की दाल की एक बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करूंगी, जिसमें है ढेर सारी सब्जियां, जिससे नाश्ता बनेगा बहुत Healthy, साथ में स्वादिष्ट भी। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें लेनी है एक कटोरी चना दाल, जिसको मैंने चार घंटे पहले भिगो के रख दिया था। अब इसे डालेंगे मिक्सी जार में और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब इसे एक बाउल में निकालेंगे। इसमें मिलाएंगे हम आधा कटोरी सूजी, आधा कटोरी दही, साथ में मिलाएंगे थोड़ा सा पानी। अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी हमारी अच्छे तरीके से फूल जाए। और इसके बाद इसमें हम कुछ सब्जियां मिलाएंगे। तो यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च, गाजर और हरी मिर्च को बारीक चॉप कर लिया है। सारी सब्जियों को हम मिक्स कर देंगे। साथ में मिलाएंगे कुछ सूखे मसाले, हल्दी, मिर्च, सांभर मसाला, चाट मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक। सांभर मसाले से बहुत अच्छा स्वाद आता है, आप इसे ज़रूर मिलाएं और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। अब इसके लिए हम एक तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पर तेल में मैंने डाला है एक चम्मच उड़द दाल, आधा चम्मच काली सरसों, कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे हम मिश्रण में मिला देंगे। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद जिस भी बर्तन में हमें इडली बनानी है उसे सबसे पहले हम तेल लगाकर चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं इडली बनाऊंगी कटोरियों में। कसूरी मेथी डाली है मैंने इसमें, और आप घर का कोई भी बर्तन ले सकते हैं। और इसके बाद हम फाइनली मिश्रण में मिलाएंगे आधा चम्मच इनो। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इससे बैटर हमारा काफ़ी फूला फूला बनेगा और इडली हमारी काफ़ी नरम और सॉफ्ट बनेगी। अब इडली बैटर को हम डालेंगे कटोरियों में और गैस में एक बर्तन में पानी रख के हम उबालने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने पतीली में इसे डायरेक्टली रख दिया है। आप चाहें तो इसके नीचे स्टैंड भी लगा सकते हैं और कवर करके दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे स्टीम करेंगे। तो दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं, इडली हमारी अच्छे तरीके से कुक हो गई है। इसे ठंडा करने के बाद ही डीमोल्ड करेंगे। गरम-गरम अगर इसे निकालने की कोशिश करेंगे तो इडली टूट भी सकती है। ठंडा होने के बाद ये आसानी से निकल जाएगी। तो देखिए हमारी इडली बहुत अच्छे तरीके से स्टीम हुई है और बहुत ही अच्छा कलर भी आया है इसमें। फूली फूली नरम हमारी सूजी और चने दाल की इडली तैयार है। आप इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। यहाँ मैंने इसे टमाटर की चटनी और दही के साथ सर्व किया है।
तो देखिए, मैं आपको एक इडली तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये अंदर से बहुत अच्छे तरीके से स्टीम हुई है और इसमें बहुत अच्छी जालियाँ आई हैं। और सूजी और चने दाल का ये नाश्ता बहुत बहुत टेस्टी है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।